हेलो एवरीवन, आइए Ball and Socket Joint समझते हैं और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। तो Ball and Socket Joint का क्या मतलब होता है? Ball and Socket Joint का मतलब होता है कि एक बोन जो होगी उसका एंड होगा बॉल की तरह और दूसरी बोन का एंड होगा सॉकेट की तरह। वेरी सिंपल। आप यहाँ देख सकते हैं ये दो जगह प्रेजेंट होता है, एक तो हमारे हिप में, हिप जॉइंट में, और दूसरा कहाँ प्रेजेंट होता है? हमारे शोल्डर जॉइंट में। तो हिप जॉइंट में हमारा जो बॉल शेप स्ट्रक्चर होता है वो कहाँ प्रेजेंट होता है? वो प्रेजेंट होता है हमारे फ्यूमर बोन के ऊपर, आप देख सकते हैं। और जो हमारा सॉकेट जैसा स्ट्रक्चर होता है वो कहाँ प्रेजेंट होता है? ये हमारा पेल्विक बोन होती है, जो हिप बोन होती है, वहाँ प्रेजेंट होता है। और इसका नाम होता है एसिटेबुलम। तो एसिटेबुलम का मीनिंग भी ये होता है कप शेप का जो स्ट्रक्चर होता है वो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट, जो हमारा शोल्डर जॉइंट है इसमें कौन सा होता है बॉल लाइक स्ट्रक्चर? ये हमारा प्रेजेंट होता है ह्यूमरस बोन में। जो ह्यूमरस बोन का हेड होता है वहां पर हमारा बॉल की तरह शेप होती है स्ट्रक्चर की। और हमारा जो सॉकेट वाला स्ट्रक्चर होता है ये कहाँ प्रेजेंट होता है? ये हमारी जो शोल्डर ब्लेड होता है, शोल्डर जॉइंट होता है, स्कैपुला कहते हैं इसको, इस बोन को। ये इसका नाम होता है, इस कैविटी का नाम ग्लेनॉइड कैविटी। और ये जो जंक्शन बनता है इसको हम कहते हैं ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट। ये ग्लेनोह्यूमरल जॉइंट पे आपसे एग्जाम में बहुत इजीली पूछा जाता है। तो ये जो हमारा Ball and Socket Joint किस टाइप की मोशन देता है? ये हमें देता है मल्टी एक्सियल मूवमेंट। तो लास्ट में आप एक कंपैरिजन आप याद रख सकते हैं अपने शोल्डर और हिप जॉइंट का, एक एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज के साथ। तो हमारा जो शोल्डर जॉइंट होता है ना, हमें बहुत फ्लेक्सिबिलिटी देता है, क्योंकि जो उसका सॉकेट होता है उसकी कैविटी काफ़ी नैरो होती है। और इसकी डिसएडवांटेज क्या होती है? इस नैरो कैविटी होने की वजह से ये बहुत इजीली डिसलोकेट हो सकता है, क्योंकि ये लेस स्टेबल है। नेक्स्ट, जो हमारा हिप जॉइंट होता है कंपैरेटिवली मोर स्टेबल होता है, क्योंकि जो कप शेप है काफ़ी डीप होता है, इसके अंदर हमारी बोन अच्छे से एडजस्ट हो जाती है और इसे स्टेबल बनाती है। बट कंपैरेटिवली शोल्डर जॉइंट से लेस फ्लेक्सिबल होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि आपकी जो ग्लेनॉइड कैविटी होती है उसकी शेप कैसी होती है। आप इसे देखकर फटाफट से बॉल पे मत टिक कर देना, क्योंकि ये कैविटी की बात कर रहे हैं, ना कि आपकी जो बोन होती है उसकी बात कर रहे हैं। ओके, आपसे ना ह्यूमरस बोन की बात की गई है, ना फीमर बोन की बात की गई है, यहाँ पर कैविटी की बात की गई है। तो आपको याद रखना है कि ग्लेनॉइड कैविटी जो होती है वो होती है शैलो कैविटी। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है please ask me in comment section. Thanks for watching.